गुट न्यूज टुडे नई उम्मीद जगाने वाला हिंदी न्यूज चैनल ये भी दावा है कि लड़की के ब्रस्ट को भी काट लिया गया उसके ब्राविक पार्ट पर भी गहरे चोट के निशान मिले लड़की के परिवार का आरोप है कि जिस यूवक ने हत्य की बात स्विकार करते हुए पुलिस के सामने सरेंडर किया है उसमें काफी गडबली है क् जिस तरह से लड़की लापता हुई उसे कुछ लोग पूछताज के लिए ले गए तब वो इस शक्स के पास कैसे पहुँच गई इसलिए ये लोग जस्टिस फ़र साबिया नाम की मुहीम चला रहे हैं अब धीरे धीरे देश भर में उसे इंसाफ दिलाने के लिए लोग आगे आ रहे हैं मृत लड़की 21 साई की साबिया है जो दिल्ली सिविल डिफेंस में काम करती थी 27 अगस को दिल्ली पुलिस की सूठना पर फरिदाबाद के सुरतकुन पाली रोड के पास से लड़की का शव बरामत हुआ था ये शव रोड के अंदर करीब 10 से 15 फिट दोरी पर जहरियों में पड़ा हुआ मिला दरसल बारदात को अंजाम देने का दावा करते हुए एक शक्स ने दिल्ली के कालंदी कुछ पुलिस टेशन में सरेंडर किया था उसने बताया था कि ओ मिर्ट लड़की का पती है दोनों ने घरवालों को बिना बताय शादी की थी लेकिन अब उसे लड़की के चैतर पर शक हो रहा था इसलिए उसने हतिया करके शव को सुरजकुल रोट के पास जारियों में फेक दिया था वही इसकी जानकारी मिलने के बाद लड़की के परिवार ने शादी की जानकारी होने से साफ इनकार कर दिया परिवार का ये भी आरोप है कि घटना वाले दिन जब बेटी देर राग तक घर नहीं पहुची तभी उसके साथ काम करने वाली एक लड़की ने फून किया था उसने बताया था कि एक मामले में उनकी बेटी से पूच्टाश करने के लिए कुछ लोग अपने साथ ले गए हैं इसलिए उसका फून भी बंद आ रहा है ऐसे में सवाल अब ये उटता है कि अगर कुछ लोग लड़की को पूच्टाश करने के लिए अपने साथ ले गए थे तो फिर अचानक पती होने का दावा करने वाला शक्स उसके पास कैसे पहुच गया और फिर हत्या करने के बाद अचानक सरेंडर त्यो कर दिया विरोर रपोर क्रीमजाग